हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे चैनल perfect pharmacy पे। मैं हूं सुनीता कंवर और आज की वीडियो के अंदर हम जो medicinal chemistry फर्स्ट के सेकंड यूनिट डिस्कस कर रहे थे उसी को कंटिन्यू करेंगे। तो इससे पहले जो फर्स्ट यूनिट है medicinal chemistry की वो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, उसके सारे वीडियो लेक्चर्स जो है वो चैनल पर अवेलेबल है, आप जा करके चेक कर सकते हैं। एंड यूनिट सेकंड के भी कुछ टॉपिक्स हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, जैसे कि एड्रेनर्जिक न्यूरोट्रांसमीटर्स के बारे में, then biosynthesis and catabolism of catecholamines, then adrenergic receptors and their distribution. Then उसके बाद में Sympathomimetic agents जो है उसका बेसिक इंट्रोडक्शन भी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। एंड जो एस ए आर मतलब जो स्ट्रक्चर एक्टिविटी रिलेशनशिप होता है Sympathomimetic agents का, वो भी हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। नाउ आज की वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे classification of sympathomimetic agents and जो सारी की सारी ड्रग्स आती है Sympathomimetic agents के अंदर, उन हर एक एक ड्रग के हम लोग स्ट्रक्चर देखेंगे, देन उसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या होता है वो देखेंगे एंड यूजेस क्या क्या होता है उस ड्रग के ये देखेंगे। सो, आज की वीडियो जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि एग्जाम के अंदर मेनली क्लासिफिकेशन जो है ड्रग्स का वो बहुत बार पूछा जाता है। देन क्लासिफिकेशन के अंदर हमें कुछ स्ट्रक्चरल एग्जाम्पल्स भी लिखने होते हैं, साथ ही साथ कुछ ड्रग्स के यूजेस जो है वो भी हम लोग लिख सकते हैं। एंड नोट्स जो है वो कम्प्लीटली फ्री आपको सारे सेमेस्टर के जल्दी वेबसाइट पर मिल जाएंगे एंड उससे रिलेटेड जो भी अपडेट्स होंगे वो हम telegram channel पर आपको बता देंगे, तो आप हमारे telegram channel को ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा एंड साथ ही साथ Instagram पे भी हमारा पेज है, वहाँ पे भी आप हमें फॉलो कीजिएगा। तो चलिए आज की वीडियो जो आज का टॉपिक है वो हम स्टार्ट करते हैं। So classification of sympathomimetic agents या फिर इन्हें हम Adrenergic agonist भी कह सकते हैं। सो Sympathomimetic agents होते क्या हैं? सिंपली ऐसे एजेंट्स जो कि सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम जो है उसके एक्शन को कॉपी करते हैं, उन्हें हम Sympathomimetic agents कहते हैं। सो, दो तरीके के क्लासिफिकेशन हम लोग इनके देख सकते हैं। फर्स्ट क्लासिफिकेशन इसका आता है based on effect they produce, मतलब वो क्या इफेक्ट प्रोड्यूस कर रहे हैं ऑर्गन्स के ऊपर, उसके बेसिस पर जो Sympathomimetic agents या फिर Adrenergic agonist होते हैं उन्हें थ्री क्लासेस के अंदर डिवाइड किया जाता है। सबसे फर्स्ट क्लास आती है Direct acting sympathomimetic agents. तो Direct acting agents क्या होते हैं? ये वो एजेंट्स होते हैं जो डायरेक्टली एड्रेनर्जिक रिसेप्टर्स जो होते हैं अल्फा या बीटा उनसे बाइंड करते हैं एंड जो एक्शन होता है वो प्रोड्यूस करते हैं। अब जो Direct acting होते हैं इसके अंदर भी सेलेक्टिव एंड नॉन सेलेक्टिव दो क्लासेस आती हैं। सेलेक्टिव जो होते हैं इसका मतलब ये होता है कि वो किसी पर्टिकुलर रिसेप्टर के ऊपर जा कर के बाइंड करते हैं एंड नॉन सेलेक्टिव का मतलब ये होता है कि इसके अंदर कोई फिक्स्ड रिसेप्टर नहीं होता, ये अलग अलग रिसेप्टर्स के ऊपर जो है बाइंड करते हैं। नाउ जो सेलेक्टिव है इसके अंदर हमारे पास alpha one selective, alpha two selective, beta one selective and beta two selective, ये चार अलग अलग टाइप्स आते हैं। नाउ जो अल्फा वन सेलेक्टिव ड्रग होती है वो होती है फिनाइलएफ्रिन, अल्फा टू सेलेक्टिव जो होती है वो होती है क्लोनिडीन, बीटा वन सेलेक्टिव होती है डोब्यूटामिन एंड बीटा टू सेलेक्टिव होती है टर्ब्यूटालिन।
Now non selective drugs के अंदर ऐसी ड्रग जो alpha one and alpha two दोनों से बाइंड करती है वो है ऑक्सीमेटाजोलिन। देन जो beta one and beta two दोनों रिसेप्टर्स के ऊपर बाइंड होती है वो है आइसोप्रोटेरेनॉल। देन ऐसी ड्रग जो alpha one receptor, alpha two, beta one, beta two चारों ही तरह के रिसेप्टर से बाइंड हो सकती है वो है एपिनेफ्रिन। एंड जो drug alpha one receptor, alpha two, beta one इन तीनों रिसेप्टर्स पे बाइंड होती है वो है नॉर एपिनेफ्रिन। नाउ जो सेकेंड क्लास आती है ड्रग्स की वो आती है Indirect acting. Indirect acting के अंदर क्या होता है कि ये ड्रग्स जो है वो डायरेक्टली एड्रेनर्जिक रिसेप्टर से जाकर के बाइंड नहीं होती हैं। ये क्या करती हैं, जो न्यूरोट्रांसमीटर्स है उनका रिलीज़ कराती हैं स्टोरेज साइट्स जो होती हैं वहाँ से, ठीक है। तो Indirect acting ड्रग्स जो हैं वो सिंपली वो होती हैं जो डायरेक्टली रिसेप्टर से बाइंड नहीं होती हैं, इनडायरेक्टली जो है ये न्यूरोट्रांसमीटर की कंसंट्रेशन को इंक्रीज़ करती है एंड एक्शन जो है वो प्रोड्यूस करती है। अब इसके अंदर भी हमारे पास चार अलग अलग क्लासेस आती हैं। First is releasing agent. So ये ड्रग्स क्या करती है, न्यूरोट्रांसमीटर्स को रिलीज़ करती है। इसके अंदर एग्जाम्पल आता है एम्फीटामिन। दूसरी आती है अपटेक इनहिबिटर्स, इसके अंदर जो एग्जाम्पल आता है वो आता है कोकेन। नेक्स्ट आती है माओ इनहिबिटर्स। माओ जो है ये एक तरह का एंजाइम होता है जो हमने जो कैटाबॉलिज्म था कैटिकॉल अमीन का वहाँ पर हमने डिस्कस करा था। तो ये ड्रग्स क्या करती हैं कि माओ जो एंजाइम होता है उसे इनहिबिट कर देती है। इसके अंदर एग्जाम्पल आता है सेलिजिलिन। लास्ट क्लास जो आती है Indirect acting के अंदर वो आती है सी ओ एम टी इनहिबिटर्स। तो सी ओ एम टी एक एंजाइम है जो कि हमने कैटाबॉलिज्म ऑफ कैटेकॉल अमीन्स के अंदर पढ़ा था। तो ये ड्रग्स क्या करती है, सी ओ एम टी एंजाइम को इनहिबिट कर देती हैं, जिसकी वजह से क्या होता है कि जो न्यूरोट्रांसमीटर है उसकी कंसंट्रेशन इंक्रीज हो जाती है। इसके अंदर जो ड्रग आती है वो आती है एंटाकेपॉन। नो लास्ट जो हमारे पास क्लास आती है Adrenergic agonist या फिर Sympathomimetic agents के अंदर वो आती है Mixed acting. Mixed acting जो है ये वो ड्रग्स होती हैं जो Direct acting की तरह भी काम करती हैं, Indirect acting की तरह भी काम करती हैं। इसके अंदर एग्जाम्पल आता है इपेड्रिन। ये ड्रग क्या है, ये alpha one, alpha two, beta one, beta two चारों ही रिसेप्टर से बाइंड हो सकते हैं। साथ ही साथ ये ड्रग जो है ये एक रिलीजिंग एजेंट भी होती है। सो, इस तरीके से ये था simply classification of sympathomimetic agents based on effect they produce on organs. Now जो केमिकल स्ट्रक्चर है उसके बेसिस पर जो Adrenergic agonist या फिर Sympathomimetic agents होते हैं वो दो टाइप्स के होते हैं। फर्स्ट आते हैं कैटिकॉल अमीन्स एंड सेकंड आते हैं नॉन कैटिकॉल अमीन्स। कैटिकॉल अमीन्स जो हैं ये वो ड्रग्स होती है जिसके अंदर कैटिकॉल रिंग जो है वो प्रेजेंट होती है। तो कैटिकॉल रिंग हमने डिस्कस करा था बेंजीन रिंग के ऊपर जब दो ओ एच ग्रुप प्रेजेंट होते हैं कंटिन्यूस पोजीशन पर, मतलब एक के बाद एक, तो उसे जो है कैटिकॉल रिंग कहा जाता है एंड उसके साथ में अमीनो ग्रुप भी जुड़ा होता है तो उसे जो है कैटिकॉल अमीन कहा जाता है। एंड जो नॉन कैटिकॉल अमीन है इसके अंदर क्या होगा कि कैटिकॉल रिंग जो है वो इन कंपाउंड्स के अंदर प्रेजेंट नहीं होती है। तो इस तरीके से जो Adrenergic agonist होते हैं वो दो टाइप्स के होते हैं on the basis of chemical structure, एक जिसके अंदर कैटिकॉल रिंग प्रेजेंट होती है, एक जिसके अंदर कैटिकॉल रिंग प्रेजेंट नहीं होती है। अब कैटिकॉल अमीन्स जो है इसके अंदर जो ड्रग्स आती है उसके एग्जाम्पल है epinephrine, norepinephrine, dopamine, isoprenaline, dobutamine. And जो नॉन कैटिकॉल अमीन्स है जिसके अंदर कैटिकॉल रिंग प्रेजेंट नहीं होती है इसके अंदर एग्जाम्पल आते हैं amphetamine, salbutamol, ephedrine and phenylephrine.
ठीक है, तो इस तरीके से ये सिंपली था क्लासिफिकेशन ऑफ Sympathomimetic agents और Adrenergic agonist. सो क्लासिफिकेशन जो था Sympathomimetic agents का वो हम लोगों ने देख लिया। वो टेबल जो है वो हमें अच्छे से याद होनी चाहिए कि मेनली सबसे पहले अगर क्लासिफिकेशन पूछा जाएगा तो वो टेबल जो है वही हमें बनानी होगी। उसके बाद में जो स्ट्रक्चरल एग्जांपल्स हैं वो हम लोग डिस्कस करेंगे। तो सिलेबस में जिस जिस क्लास के अंदर जो जो ड्रग्स दी गई हैं उसके अकॉर्डिंग हम लोग यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं। सो सबसे फर्स्ट जो आते हैं वो आते हैं Direct acting sympathomimetic agents. ये हम लोगों ने देखा था कि ये वो एजेंट्स होते हैं जो डायरेक्टली एड्रेनर्जिक रिसेप्टर से बाइंड होते हैं, एक्शन प्रोड्यूस करते हैं। इसके अंदर सबसे फर्स्ट ड्रग जो आती है वो आती है नॉर एपिनेफ्रिन। नॉर एपिनेफ्रिन का सबसे पहले हम लोग स्ट्रक्चर देखते हैं। तो इसके अंदर कैटिकॉल रिंग प्रेजेंट होती है, उसके साथ में C H O H, C H two N H two. ठीक है, ये होता है नॉर एपिनेफ्रिन का स्ट्रक्चर। नाउ जो नॉर एपिनेफ्रिन है इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या होगा, तो ये ड्रग जो होती है ये हम लोगों ने क्लास जब देखी थी तो ये नॉन सेलेक्टिव के अंदर आती है एंड ये alpha one, alpha two and beta one receptor जो है उन तीनों से बाइंड करती है एंड बीटा टू रिसेप्टर जो है उससे ये बाइंड नहीं करती है। नाउ इसके यूजेस क्या क्या होंगे, इसे वैसो कॉन्स्ट्रिक्टर के रूप में यूज़ करा जाता है, मतलब ब्लड वेसल्स जब डायलेट हो जाती है तो उन्हें कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए जो है इसे यूज़ करा जाता है। देन इसे हाइपोटेंशन की ट्रीटमेंट के अंदर भी यूज़ करा जाता है, मतलब जब ब्लड प्रेशर कम हो जाता है तो इस ड्रग को यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट हमारे पास आती है एपिनेफ्रिन। एपिनेफ्रिन जो है इसका स्ट्रक्चर जो है वो ऑलमोस्ट नॉर एपिनेफ्रिन की तरह ही होता है, बस इसके अंदर ये होता है कि एक सी एच थ्री जो है वो एडिशनल यहाँ पर ऐड हो जाता है अगर हम नॉर एपिनेफ्रिन से कंपेयर करें तो। सिंपली एक कैटिकॉल रिंग है जिसके साथ सी एच ओ एच जुड़ा हुआ है, then C H two, then N H and last में एक सी एच थ्री आ जाता है। नाउ अगर हम इसके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की बात करें तो एपिनेफ्रिन ड्रग जो होती है ये alpha one, alpha two, beta one, beta two चारों ही रिसेप्टर से बाइंड होती है। नाउ इसके यूजेस क्या-क्या होते हैं, इसे भी वैसो कॉन्स्ट्रिक्टर के रूप में यूज़ करा जाता है, देन इसे अस्थमा के ट्रीटमेंट के अंदर भी यूज़ करा जाता है, देन जो ब्रोंकियल मसल्स होती है उन्हें रिलैक्स करने के लिए भी एपिनेफ्रिन को यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट ड्रग आती है Direct acting के अंदर फिनाइलएफ्रिन। तो सिलेबस के अंदर जिन जिन ड्रग्स के ऊपर स्टार लगा हुआ है उनका हमें सिंथेसिस जो है वो भी डिस्कस करना है। तो हम लोग फिनाइलएफ्रिन जो है इसका डायरेक्टली सिंथेसिस डिस्कस करते हैं। इसमें क्या होता है कि फिनोल के साथ में जब टू क्लोरो एसिटाइल क्लोराइड ये जो स्ट्रक्चर है ये रिएक्ट करता है तो उससे हमारे पास एक इंटरमीडिएट का फॉर्मेशन होता है जिसके अंदर क्या एक फिनॉल है उसके साथ में C O C H two C L जो है वो जुड़ा हुआ है। देन जब इसके ऊपर N H two C H three जो है वो इसके साथ बाइंड होता है तो उससे हमारे पास फिनॉल रिंग उसके साथ C O C H two N H C H three ये मिलता है। देन इसके ऊपर जब हाइड्रोजन ऐड होता है तो इससे हमें फाइनल जो फिनाइल एफ्रिन है उसका स्ट्रक्चर मिल जाता है जिसमें एक फिनॉल रिंग है जिसके साथ में C H O H C H two N H C H three है। ठीक है, ये हो गया फिनाइल एफ्रिन का स्ट्रक्चर एंड ये हो गया इसका कंप्लीट सिंथेसिस। नाउ इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या होता है, फिनाइल एफ्रिन जो है वो सिर्फ और सिर्फ अल्फा वन रिसेप्टर से जो है ये बाइंड होता है एंड बीटा रिसेप्टर्स के साथ में ये बाइंड नहीं होता है। नाउ इसके यूजेस क्या होंगे, ये जो है ये वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन करता है आर्टीरियोल्स का, आयरिस का एंड यूट्रस का।
देन हाइपोटेंशन के अंदर मतलब जब ब्लड प्रेशर कम हो जाता है तो ब्लड प्रेशर को इंक्रीज़ करने के लिए भी फिनाइल एफ्रीन को यूज़ करा जाता है। देन आई सर्जरी के अंदर इसे माइड्रेटिक एजेंट के रूप में यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट ड्रग आती है डोपामाइन। डोपामाइन क्या है? ये एक न्यूरोट्रांसमीटर भी है, इनके फीलिंग ऑफ प्लेजर के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। डोपामाइन का स्ट्रक्चर क्या होगा? एक कैटिकॉल रिंग है, देन इसके बाद में C H two C H two N H two, ये जो है ये डोपामाइन का स्ट्रक्चर होता है। देन इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या होगा? ये डायरेक्टली बीटा रिसेप्टर से बाइंड होता है एंड इनडायरेक्टली बाइंड होता है अल्फा रिसेप्टर से। तो इसके यूजेस क्या क्या होंगे? इसे जो शॉक के पेशेंट होते हैं उसके अंदर डोपामाइन को यूज़ करा जाता है। देन कंजेस्टिव हार्ट फेलियर के अंदर भी इसे यूज़ करा जाता है, जहाँ पर ये क्या करता है, ब्लड प्रेशर एंड जो यूरिन आउटफ्लो होता है उसे इंक्रीज़ करता है। देन इसे ट्रॉमा के अंदर एंड सेप्टिक शॉक जो है उसके अंदर भी यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट ड्रग आती है मिथाइल डोपा। मिथाइल डोपा का स्ट्रक्चर क्या होगा? कैटिकॉल रिंग है जिसके साथ में C H two C N H two C H three C O O H जो है ये जुड़ा हुआ है। ये होता है मिथाइल डोपा का स्ट्रक्चर। नाउ इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या होगा? मिथाइल डोपा जो है ये अल्फा मिथाइल नॉरएपिनेफ्रिन के अंदर कन्वर्ट हो जाता है एंजाइम डोपामाइन बीटा हाइड्रोक्सिलेज की मदद से, एंड देन जो है ये अल्फा टू रिसेप्टर के साथ बाइंड होता है। नाउ इसके यूजेस क्या क्या होंगे? इसे एंटी हाइपरटेंसिव के रूप में यूज़ करा जाता है, मतलब ये ब्लड प्रेशर जो है उसे लो करता है। देन इसके बाद में क्या करता है, हार्ट अटैक को प्रिवेंट करने में मदद करता है एंड किडनी प्रॉब्लम्स जो है उन्हें भी प्रिवेंट करने में मदद करता है, क्योंकि ये क्या करता है, हाई ब्लड प्रेशर को कम कर देता है। नेक्स्ट ड्रग आती है क्लोनिडीन। क्लोनिडीन का स्ट्रक्चर जो है कुछ डिफरेंट होता है। इसके अंदर एक बेंजीन रिंग है जिसके साथ क्लोराइड अटैच है, देन उसके बाद में यहाँ पर एन एच अटैच है, यहाँ पर सी एल अटैच है, देन यहाँ पर एक फाइव मेंबर्ड रिंग है जिसके अंदर एन एच है, डबल बॉन्ड है एंड एन है, ठीक है। ये होता है क्लोनिडीन का स्ट्रक्चर। नाउ इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या होगा? ये अल्फा टू रिसेप्टर के ऊपर सेंट्रली एक्ट करता है। इसके यूजेस क्या होंगे? इसे हाइपरटेंशन को ट्रीट करने के लिए यूज़ करा जाता है, मतलब जो हाई ब्लड प्रेशर होता है उसे ट्रीट करने के लिए इसे यूज़ किया जाता है। देन इसे माइल्ड सिडेटिव के रूप में भी यूज़ करा जाता है, मतलब कामनेस प्रोड्यूस करने के लिए इसे यूज़ करा जाता है, मतलब ओवर थिंकिंग अगर हो जाती है तो उससे थोड़ा काम करने के लिए जो है क्लोनिडीन को यूज़ किया जाता है। नाउ नेक्स्ट ड्रग आती है डोब्यूटामिन। इसके अंदर एक कैटिकॉल रिंग प्रेजेंट होती है, देन उसके साथ में C H two C H two N H C H C H three C H two C H two, then एक benzene ring and then O H, ये जो है ये इसके साथ में अटैच होता है। नाउ इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या होगा? ये directly beta one and alpha one receptor जो है उन्हें स्टिमुलेट करता है। नाउ इसके यूजेस क्या क्या होंगे? इसे जो हार्ट फेलियर की प्रॉब्लम होती है उसे ट्रीट करने के लिए यूज़ करा जाता है। जब कार्डियक सर्जरी हो रही होती है उस टाइम हार्ट फेलियर की प्रॉब्लम जो होती है उसे ट्रीट करने के लिए डोब्यूटामिन को यूज़ करा जाता है। देन इसके बाद में कंजेस्टिव हार्ट फेलियर के ट्रीटमेंट के अंदर भी डोब्यूटामिन को यूज़ किया जाता है। नाउ नेक्स्ट ड्रग जो आती है Direct acting के अंदर वो आती है आइसोप्रोटेरेनॉल, ठीक है। इसके अंदर क्या होता है, कैटिकॉल रिंग होती है, then C H O H, C H two N H, C H, C H three, C H three, ये होता है इसका स्ट्रक्चर। नाउ इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या होगा, ये beta one and beta two receptor दोनों के साथ में बाइंड होती है।
देन इसके यूजेस क्या होंगे, इसे ब्रोंकियल अस्थमा के ट्रीटमेंट के अंदर यूज़ करा जाता है एंड ब्रैडीकार्डिया के ट्रीटमेंट के अंदर भी इसे यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट ड्रग आती है टर्ब्यूटालिन। इसका स्ट्रक्चर क्या होगा, इसके अंदर जो है कैटिकॉल रिंग नहीं होती है, इसके अंदर ओ एच जो है वो एक छोड़ के एक प्रेजेंट है, तो इस वजह से कैटिकॉल रिंग नहीं होगी। तो इसके अंदर ये रिंग प्रेजेंट होती है जिसके अंदर ओ एच प्रेजेंट है एक छोड़ के एक। देन उसके बाद में यहाँ पर C H O H, C H two N H C, C H three, C H three, C H three, ठीक है। ये हो गया टर्ब्यूटालिन का स्ट्रक्चर। ना इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या होगा, ये जो है ये बीटा टू रिसेप्टर से बाइंड होती है। इसके बाद में इसके यूजेस क्या होंगे, अस्थमा के ट्रीटमेंट के अंदर इसे ओरली मतलब माउथ के थ्रू दिया जाता है एंड इसे एरोजोल या फिर इनहेलेशन के रूप में भी यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट ड्रग आती है साल्ब्यूटामोल। इसके ऊपर भी सिलेबस के अंदर स्टार लगा हुआ है, तो मतलब इसका भी सिंथेसिस हम लोग को यहाँ पर डिस्कस करना है। तो इसके अंदर क्या होता है, टू हाइड्रोक्सी बेंजाइल अल्कोहल जो है ये रिएक्ट करता है क्लोरो एसिटाइल अल्कोहल के साथ में एंड इससे क्या होगा, एक एच सी एल जो है वो यहाँ से निकल जाता है एंड एक इंटरमीडिएट का यहाँ पर फॉर्मेशन होता है जो कि है बेंजीन रिंग के ऊपर O H, C H two O H, C O C H two C L, ठीक है। देन इसके अंदर से वापस से एक एच सी एल जो है वो निकल जाता है एंड देन इसके ऊपर ये स्ट्रक्चर जो है ये अटैक करता है, ठीक है। इससे एक और इंटरमीडिएट का फॉर्मेशन होता है जिसमें क्या बन रहा है हमारे पास, बेंजीन रिंग के ऊपर O H, then C H two O H, then C O C H two N H C, C H three, C H three, C H three. Then जब इसका रिडक्शन करेंगे तो इससे फाइनली हमें साल्ब्यूटामोल जो है उसका स्ट्रक्चर मिल जाता है जो कि होता है बेंजीन रिंग के ऊपर O H, C H two O H, C H O H, C H two N H C, C H three, C H three, C H three, ठीक है। इस तरीके से जो है साल्ब्यूटामोल का सिंथेसिस होता है। ना इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या होगा, ये जो है डायरेक्टली बीटा टू रिसेप्टर से बाइंड होता है। देन इसके यूजेस क्या क्या होंगे, इसे जो यूट्रीन स्मूथ मसल्स होती है उसे रिलैक्स करने के लिए यूज़ करा जाता है जिससे कि जो प्री मेच्योर लेबर है उसे डीले किया जा सके। देन इसे ओरली दिया जाता है ब्रोंकोस्पाज्म में रिलीफ के लिए, मतलब जो ब्रोंकाई नैरो हो जाती है उससे रिलीफ मिल सके उसके लिए ओरली जो है साल्ब्यूटामोल को दिया जाता है। नेक्स्ट ड्रग आती है बिटॉल्टिरोल। इसका जो स्ट्रक्चर है वो बहुत ज़्यादा ही बड़ा है, तो हम लोग देख लेते हैं इसके अंदर क्या क्या बेंजीन रिंग है जिसके ऊपर सी एच थ्री अटैच है, देन यहाँ पर सी ओ ओ, देन यहाँ पर बेंजीन रिंग अटैच है, इसके साथ में C H O H, C H two N H C, C H three, C H three, C H three attach है, ठीक है। देन इस बेंजीन रिंग के साथ में यहाँ पर O C O, then benzene ring and C H three, ये हो गया इसका कंप्लीट स्ट्रक्चर। ना इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या होगा, ये जो है बीटा टू रिसेप्टर से बाइंड होती है एंड इसके यूज़ क्या होंगे, इसे ब्रोंकोडायलेटर के रूप में यूज़ करा जाता है अस्थमा के ट्रीटमेंट के अंदर। नेक्स्ट ड्रग आती है नेफाजोलिन। इसका जो स्ट्रक्चर है वो कुछ इस तरीके से फाइव मेंबर्ड रिंग है जिसके अंदर एन एच एन ये अटैच है, देन इसके साथ में C H two and then इसके साथ में यहाँ पर दो बेंजीन रिंग जो है वो अटैच है। नाउ इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या होगा, ये जो है अल्फा रिसेप्टर से बाइंड होती है, मतलब alpha one and alpha two दोनों ही रिसेप्टर से बाइंड हो सकती है। देन इसके यूजेस क्या होंगे, इसे वैसो कॉन्स्ट्रिक्टर के रूप में यूज़ करा जाता है, देन स्वेलिंग को रिड्यूस करने के लिए यूज़ करा जाता है, देन राइनाइटिस एंड साइनोसाइटिस जो होता है उसके रिलीफ के अंदर भी नेफाजोलिन को यूज़ करा जाता है।
नेक्स्ट ड्रग आती है ऑक्सीमेटाजोलिन। इसका स्ट्रक्चर किस तरीके से होगा, इसके अंदर भी फाइव मेंबर्ड रिंग होती है जिसके अंदर एन एच एन होता है, देन उसके बाद में सी एच टू एंड एक बेंजीन रिंग प्रेजेंट होती है जिसके ऊपर C H three C H three O H C C H three C H three C H three ये सब अटैच होते हैं, ठीक है। ये हो गया स्ट्रक्चर ऑक्सीमेटाजोलिन का। तो इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या होगा, ये सेलेक्टिव एगोनिस्ट होता है अल्फा वन रिसेप्टर पर एंड पार्शियली एगोनिस्ट होता है अल्फा टू रिसेप्टर पर। इसके यूजेस क्या होंगे, इसकी क्या है वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन प्रॉपर्टीज़ होती है, मतलब क्या होता है कि ये ब्लड वेसल्स को कॉन्ट्रैक्ट करता है, तो इसकी वजह से क्या होता है, इसे नोज़ ब्लीडिंग को ट्रीट करने के लिए यूज़ करा जाता है एंड जो रेडनेस हो जाती है आई के अंदर इरिटेशन की वजह से उसे ट्रीट करने के लिए भी इसे यूज़ किया जाता है। नाउ Direct acting के अंदर जो लास्ट ड्रग हमारे पास आएगी वो है जाइलोमेटाजोलिन। इसके अंदर भी फाइव मेंबर्ड रिंग है, एन एच है, एन है, देन सी एच टू एक बेंजीन रिंग है जिसके साथ C H three C H three attach है एंड यहाँ पर C C H three C H three C H three attach है, ठीक है। ये हो गया इसका स्ट्रक्चर। नाउ इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या होगा, ये alpha one and alpha two दोनों रिसेप्टर से बाइंड होता है। इसके यूजेस क्या होंगे, ये क्या करता है, जो लार्ज वेन्स है नोज़ के अंदर उसका कंस्ट्रिक्शन कॉज करती है एंड नेजल ड्रॉप्स जो उसके अंदर भी जाइलोमेटाजोलिन को यूज़ करा जाता है। देन जो नेज़ल कंजेशन के सिम्टम्स होते हैं या फिर एलर्जीज़ के सिम्टम्स होते हैं उसे ट्रीट करने के लिए भी जाइलोमेटाजोलिन को यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो ये सारी ड्रग्स थी Direct acting sympathomimetic agents के अंदर। नाउ नेक्स्ट आते हैं Indirect acting sympathomimetic agents. तो ये क्या करते हैं, डायरेक्टली रिसेप्टर से बाइंड नहीं होते एंड न्यूरोट्रांसमीटर्स को रिलीज़ करते हैं जिसकी वजह से जो एक्शन होता है वो प्रोड्यूस होता है। इसके अंदर सबसे फर्स्ट ड्रग आती है हाइड्रोक्सी एम्फीटामिन। इसका स्ट्रक्चर क्या होगा, बेंजीन के ऊपर एक ओ एच प्रेजेंट है, देन उसके पैरा पोजीशन पर C H two C H C H three and N H two present है, ठीक है। ये हो गया इसका सिंपली स्ट्रक्चर। ना इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या होगा, ये इनडायरेक्टली एक्टिंग ड्रग है, मतलब ये डायरेक्टली रिसेप्टर्स जो है एड्रेनर्जिक रिसेप्टर्स उनसे बाइंड नहीं करती है। ये क्या करती है, नॉर एड्रेनालिन को रिलीज़ करती है नर्व सिनेप्स में से एंड जो प्यूपिल होता है उसका डायलेशन कॉज करती है। देन इसके यूजेस क्या क्या होते हैं, इसे आई ड्रॉप के रूप में यूज़ करा जाता है जिससे कि प्यूपिल को डायलेट किया जा सके। एंड देन जो हॉर्नर सिंड्रोम होता है जिसमें क्या होता है कि आइज़ की जो नर्व्स होती है वो डैमेज हो जाती है, तो, तो उसे टेस्ट करने के लिए डायग्नोस्टिक एजेंट के रूप में जो है इसे यूज़ किया जाता है। नाउ नेक्स्ट ड्रग आती है सूडो इपेड्रिन। इसका स्ट्रक्चर किस तरीके से होगा, बेंजीन रिंग है जिसके साथ में C H O H C H N H C H three and then C H three यहाँ पर जुड़ा हुआ है, ठीक है। ये हो गया इसका सिंपली स्ट्रक्चर। नाउ इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या होगा, ये अल्फा एंड बीटा दोनों रिसेप्टर्स को स्टिमुलेट करती है एंड ये जो है ये सेंट्रल नर्वस सिस्टम को स्टिमुलेट करती है। इसके यूजेस क्या होंगे, ये ब्लड प्रेशर को इंक्रीज़ करती है एंड किस तरीके से ब्लड प्रेशर इंक्रीज़ होता है, कार्डियक आउटपुट को इंक्रीज़ करके ब्लड प्रेशर को इंक्रीज़ करती है एंड वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन भी ये कॉज करती है। नेक्स्ट ड्रग आती है प्रोपाइल हेक्सेड्रिन। इसका स्ट्रक्चर क्या होगा, एक रिंग है जिसके अंदर डबल बॉन्ड प्रेजेंट नहीं है, then C H two C H C H three N H C H three, ठीक है। ये इसका स्ट्रक्चर हो गया। तो इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या होगा, ये क्या करती है, जो अल्फा रिसेप्टर होता है रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के म्यूकोजा के अंदर उसे एक्टिवेट करती है एंड इसका एक्शन जो है वो सेम होता है नॉर एपिनेफ्रिन एंड एपिनेफ्रिन की तरह।
ना इसके यूजेस क्या होंगे? इसे यूज़ करा जाता है जो कंजेशन हो जाता है कोल्ड एलर्जी या फिर राइनाइटिस की वजह से, उससे रिलीफ पाने के लिए जो है प्रोपाइल हेक्सेड्रिन को यूज़ किया जाता है। नाउ लास्ट आते हैं Mixed acting sympathomimetic agents. ये क्या करते हैं? डायरेक्टली भी बाइंड करते हैं एड्रेनर्जिक रिसेप्टर से एंड इनडायरेक्टली जो है ये एक्शन भी प्रोड्यूस करते हैं। इसके अंदर जो फर्स्ट ड्रग आती है वो आती है इपेड्रिन। इपेड्रिन का स्ट्रक्चर किस तरीके से होगा? बेंजीन रिंग है जिसके साथ में C H O H, C H C H three, N H C H three जो है ये प्रेजेंट है। ठीक है, अब इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या होगा? ये डायरेक्टली भी एक्ट करती है एंड इनडायरेक्टली भी एक्ट करती है। अल्फा एंड बीटा दोनों रिसेप्टर्स को स्टिमुलेट करती है एंड इसका सेंट्रल नर्वस सिस्टम के ऊपर जो है बहुत ज़्यादा स्टिमुलेटिंग इफेक्ट रहता है। नाउ इसके यूजेस क्या क्या होंगे? इसे नेज़ल डीकंजेस्टेंट के रूप में यूज़ करा जाता है। मतलब क्या होता है कि नाक वगैरह बंद हो जाती है सर्दी खांसी के अंदर, तो उससे रिलीफ पाने के लिए जो इसे यूज़ करा जाता है नेज़ल ड्रॉप के रूप में या फिर नेज़ल स्प्रे के रूप में। देन जो अलग अलग एलर्जिक डिजीज़ होती हैं जैसे कि हे फीवर हो गया, उसके अंदर भी इसे यूज़ किया जाता है। नाउ लास्ट ड्रग आती है मेटारेमिनोल। इसका स्ट्रक्चर क्या होगा? बेंजीन रिंग के ऊपर ओ एच प्रेजेंट है, देन यहाँ पर C H O H, C H C H three and N H two present है। ठीक है, ये इसका सिंपली स्ट्रक्चर हो जाएगा। नाउ इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या होगा? ये alpha receptors and beta receptors दोनों के ऊपर एक्ट करती है एंड इसके यूजेस क्या होंगे? इसे जो है हाइपोटेंशन की ट्रीटमेंट के अंदर यूज़ करा जाता है। मतलब जब ब्लड प्रेशर कम हो जाता है तो वहाँ पर मेटारेमिनॉल को यूज़ करा जाता है ब्लड प्रेशर को नॉर्मल स्टेट में लाने के लिए। ठीक है, ये सारे थे Sympathomimetic agents. उसके अंदर जितनी भी ड्रग्स आती हैं वो सारी की सारी हमने यहाँ पर डिस्कस कर ली हैं। सिलेबस के अंदर हम लोगों को ये ध्यान रखना है कि जिन भी ड्रग्स के ऊपर, जिन भी कंपाउंड्स के ऊपर जो स्टार लगा हुआ है उनका सिंथेसिस जो है वो हमें अच्छे से याद करना है और उनका स्ट्रक्चर जो है वो भी हमें अच्छे से याद होना चाहिए, क्योंकि मेनली जिन कंपाउंड्स के ऊपर स्टार लगा हुआ है वो एग्जाम के अंदर मोस्ट ऑफ द टाइम्स जो है वो पूछे जाते हैं। सो, यहाँ पर हमें आज जो टॉपिक डिस्कस करना था वो कंप्लीट होता है। कंप्लीट जो क्लासिफिकेशन है Sympathomimetic agents का है उसके अंदर जो सारी एक एक ड्रग्स है वो सब कुछ हम लोगों ने यहाँ पर डिस्कस कर ली हैं। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम जो एड्रेनर्जिक एंटागोनिस्ट वाला टॉपिक है वो डिस्कस करेंगे, उसका क्लासिफिकेशन देखेंगे एंड बीटा ब्लॉकर्स का एस ए आर जो है वो भी हम लोग को अभी डिस्कस करना है। उसके बाद में हमारी सेकेंड यूनिट जो है वो कंप्लीट हो जाएगी। सो, यहाँ पर हमें आज जो टॉपिक डिस्कस करना था वो कंप्लीट होता है। अगर आपको इस वीडियो के अंदर कोई भी डाउट आया तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं और अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करना, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। थैंक यू सो मच इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए एंड चैनल को सपोर्ट करने के लिए।